Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज हम बात करेंगे यहाँ पर Bsc पार्ट वन, जिसमें आपका सेमेस्टर कौन सा होगा, वन, ठीक है। Bsc पार्ट वन के लिए आज हम जूलॉजी के जो भी हमारे बचे हुए Objective हैं उनकी बात करेंगे, ठीक है। Bsc आपका Bsc 1st ईयर वालों के लिए आपका सेमेस्टर भी कौन सा है यहाँ पर, फ़र्स्ट सेमेस्टर, ठीक है। तो हम बात करेंगे आज के इस वीडियो में जूलॉजी के जो एमसीक्यूज हैं, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज, जिसमें से हमने फर्स्ट यूनिट से फोर्थ यूनिट तक कंप्लीट करा दिए। आज हम सेकंड पार्ट है ये, ठीक है, जिसमें हम फिफ्थ से ईयर्थ, ठीक है, फिफ्थ टू ईयर्थ यूनिट तक के सभी एमसीक्यूज कवर करेंगे, ठीक है। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक और वीडियो को स्किप नहीं करना है, पूरा वीडियो देखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हैं। और साथ ही बता दूं, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही पास में लगे हुए बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि आपके पास हमारे सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन पहुंचता रहे और आप अपनी अच्छे से तैयारी करते रहें। अगर आप इसका ये जो हम पढ़ रहे हैं इसका अगर आपको PDF फॉर्म चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, जहां से आप इसका PDF फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी पढ़ाई जो है कर सकते हैं। चलिए हम इसमें ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, सीधे क्वेश्चन देखेंगे और उसका आंसर देखेंगे क्या कह रहा है, ठीक है। क्योंकि हमने जो लॉन्ग क्वेश्चन है उसमें अच्छे से समझ समझ लिया है, ठीक है, समझाएंगे, और जो हमारे शॉर्ट क्वेश्चन है उसमें भी हम पढ़ेंगे। तो ये लॉन्ग और शॉर्ट से ही हमारे क्या बन जाते हैं, जो एमसीक्यूज है वो बन जाते हैं, ठीक है। Objective वस्तुनिष्ठ प्रश्न जिसे कहते हैं। तो चार ऑप्शन दिए होंगे, उनमें से कोई एक होगा, वो हम देखेंगे कौन सा है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला कह रहा है किस कारण वर्णांधता का विकास होता है। वर्णांधता यानी कि वह व्यक्ति जो कलर में डिफरेंस नहीं कर पाता है, ठीक है, रंग को पहचान नहीं पाता, लाल और नीले हरे मतलब इनमें विभेद नहीं कर पाता है, उसको कहते हैं वर्णांधता, ठीक है। तो इसका मतलब कारण क्या होता है, कैसे बनता है ये, तो इसका कारण होता है आनुवंशिकी, ठीक है। इसको अपने पूर्वजों से उसमें जो है विकार उत्पन्न हो जाते हैं, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा, आनुवंशिकी, ऑप्शन डी हो जाएगा आपका पहले का, ठीक है। सेकंड कह रहा है आर एच तत्व के खोजकर्ता कौन से हैं, आर एच तत्व के खोजकर्ता कौन है, ठीक है। ये भी हमारा एक क्या है, ब्लड ग्रुप ही है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी, लैंडस्टीनर एंड वीनर। तो ये जो लैंडस्टीनर और वीनर नाम के वैज्ञानिक थे, इन्होंने आर एच तत्व के आर एच तत्व की खोज की थी, ठीक है। नेक्स्ट हमारा हो जाएगा थर्ड, कह रहा है एक व्यक्ति में ट्यूमर उत्पन्न करने वाली उत्पन्न ट्यूमर उत्पन्न करने वाली उत्परिवर्तित जीन B C B R C A one है, ठीक। ये होता है B R C A one, इसको कहते हैं हम ब्रेस्ट कैंसर वाली, ठीक है, ब्रेस्ट।
कैंसर जीन फर्स्ट, ठीक है, ब्रेस्ट कैंसर जीन फर्स्ट, ये दो तरह के होते हैं। तो ये तो है, ठीक है, जो ट्यूमर को उत्पन्न करती है, ये जीन तो उसमें प्रेजेंट है कह रहा है, परंतु उसमें कैंसर उत्पन्न नहीं हुआ, लेकिन उसमें कैंसर नहीं है। तो ये घटना क्या दर्शाती है? तो ये घटना आपकी दर्शाती है, आप इसमें आंसर लगाने का प्रयास कर सकते हैं मेरे साथ साथ, और बाद में आप चेक कर सकते हैं कि आपका आंसर सही था या गलत। तो ये घटना दर्शाती है आपकी पेनेट्रेंस, क्या कहलाती है? पेनेट्रेंस। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, ठीक है। इसकी कमी होती है, इसलिए क्या होता है उसमें ट्यूमर उत्पन्न करने वाले जीन तो होते हैं लेकिन उसमें कैंसर नहीं होता है, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है मनुष्य में हेयरी ईयर यानी कि कर्ण पल्लव जिन्हें कहते हैं, यानी कि कानों में हल्के हल्के जो ईयर हेयर आ जाते हैं, ठीक है, वह किस प्रकार का लक्षण है? तो ये किस प्रकार का लक्षण है, कोशिश कीजिए बताने की। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा बी आंसर। क्या है? बाई लिंकेज। क्या है? बाई लिंकेज, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है जीन, जीन विनिमय होता है, तो ये जो जीन का एक्सचेंज होता है वो किसके द्वारा होता है, ये आपको बताना है। तो जीन विनिमय किस द्वारा होता है? तो ये आपका हो जाएगा चतुर्थ सूत्रीय अवस्था में। कौन सा हो जाएगा? ये आपका आंसर इसका बी हो जाएगा, चतुर्थ सूत्रीय अवस्था में जो है जीन का विनिमय होता है। ये हो गया आपका फिफ्थ। अब हम बात करेंगे सिक्स यूनिट में, सिक्स यूनिट के एमसीक्यूज की। पहला है, इसमें कह रहा है यदि किसी व्यक्ति के लाल रुधिर कणिकाओं में एंटीजन ए एवं बी है, इसके सीरम होंगे। कोई व्यक्ति है जिसकी लाल रुधिर कणिकाओं में यानी कि आरबीसीएस में जो एंटीजन है वो कौन सा है? ए और बी है, ठीक है, तो इसके सीरम होंगे। तो सीरम इसका इसमें से कोई नहीं होगा क्योंकि इनके किसी के साथ में ओ ग्रुप नहीं है, तो इसका क्या हो जाएगा? इनमें से कोई भी नहीं होगा, ठीक है, आपका आंसर डी हो जाएगा पहले का। नेक्स्ट दूसरे की अगर हम बात करें तो कह रहा है जीनोमिक इम्प्रिंटिंग का उद्देश्य है, जो जीनोमिक इम्प्रिंटिंग है उसका उद्देश्य क्या है, यानी कि किस कारण हम इसको प्रिंट करते हैं, ठीक है, तो ये क्या दर्शाता है, जरा सोचिए इसका आंसर कौन सा हो जाएगा। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा जीन साइलेंसिंग। क्या हो जाएगा? जीन साइलेंसिंग, यानी कि डी आंसर इसका सही हो जाएगा। यहाँ पर हम बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन की, कह रहा है एंजिलमैन सिंड्रोम, एंजिलमैन सिंड्रोम का संबंध है। तो ये जो एंजिलमैन सिंड्रोम होता है इसका संबंध किससे है ये आपको बताना है, और पहले क्वेश्चन का आंसर देखना है कि आपका सही है या गलत है। तो आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पर पहला आंसर हो जाएगा, कौन सा हो जाएगा? आंसर ए हो जाएगा, जीनोमिक इम्प्रिंटिंग से, ठीक है। जो जीनोमिक एंजिलमैन सिंड्रोम होता है उसका संबंध किससे? जीनोमिक इम्प्रिंटिंग से है, ठीक है।
हाँ ये ऊपर देखो, ऊपर वाला मतलब सेम जैसा क्वेश्चन है। ऊपर है जीनोमिक इम्प्रिंटिंग का उद्देश्य क्या है, तो इसका किससे हो जाएगा, जीन लाइसेंस से। वो कह रहा है एंजल सिंड्रोम, एंजलमैन सिंड्रोम, इसका संबंध किससे, तो इसका हो जाएगा आपका जीनोमिक इम्प्रिंटिंग से, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें फोर्थ क्वेश्चन की, तो फोर्थ कह रहा है फ्रेडर, वो सॉरी प्रेडर एवं syndrome, Prader will Prader Willi syndrome, Billy लिखा है यहाँ पर, ठीक। प्रेडर विली सिंड्रोम किस क्रोमोसोम की जीनोमिक इम्प्रिंटिंग के कारण होता है? तो जो हमारा प्रेडर विलाई सिंड्रोम होता है वो किस क्रोमोसोम की जीनोमिक प्रिंटिंग के कारण होता है? तो इसका आपका आंसर हो जाएगा 15, यानी कि सी आंसर इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है संतान में पिता के कितने प्रतिशत जीन पहुंचते हैं? तो संतान में पिता के कितने परसेंट जीन पहुंचते हैं आप सभी जानते हैं। ऑप्शन क्या हो जाएगा सी, अगर आपने लगाया तो बिल्कुल सही लगाया है, सी 50%, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है जीन क्या है? तो भाई जीन क्या होता है ये आपने पढ़ा होगा, क्या जीन को क्या कहते हैं? ये क्या होता है हमारा डीएनए के प्रोटीन होते हैं। किसके प्रोटीन होते हैं? डीएनए के प्रोटीन होते हैं। अगर आपने सी ऑप्शन लगाया तो बिल्कुल सही लगाया। आंसर क्या हो जाएगा सिक्स का डी, ओ सॉरी सी, डीएनए के प्रोटीन। नेक्स्ट हमारा कह रहा है सेवन, कह रहा है जीव जिसमें एक जोड़ी गुणसूत्र कम हो क्या कहलाता है? वह जीव जिसमें एक जोड़ी गुणसूत्र कम हो जाते हैं उसको क्या कहते हैं हम, उसको क्या कहते हैं सोचिए। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका अगर बी लगाया है तो बिल्कुल सही हो जाएगा, नल्ली सो में क्या हो जाएगा, नल्ली सो में। एट कह रहा है कौन सा उत्परिवर्तन व्युत्क्रमणीय होता है, कौन सा उत्परिवर्तन है जो व्युत्क्रमणीय होता है, ठीक है। तो आपको बताना है एट्थ का आंसर कौन सा लगा रहे हैं आप, इसका आंसर हो जाएगा आपका पहला, क्या हो जाएगा पहला जीन उत्परिवर्तन। ये कैसा होता है, व्युत्क्रमणीय होता है, ठीक है, रिवर्स होता है, उल्टा होता है। एट नाइन क्वेश्चन है आपका, कह रहा है कौन सा रक्त समूह सर्वदाता होता है, इनमें कौन सा रक्त समूह ऐसा है जो सभी को ब्लड दे सकता है, ठीक है। तो बताइए आप इसमें कौन सा हो जाएगा आंसर, आंसर आपका हो जाएगा बी, अगर आप लगा रहे हैं तो बिल्कुल सही लगा रहे हैं, ओ, ठीक है। ओ ब्लड ग्रुप ऐसा होता है जो सभी को अपना ब्लड दे सकता है, ठीक है, यूनिवर्सल डोनर जिसे कहते हैं। नेक्स्ट कह रहा है गलत रक्त चढ़ने से होता है, अगर किसी व्यक्ति को गलत रक्त दे दिया जाए तो क्या होगा, गलत रक्त चढ़ने से क्या होगा? तो इसमें आपका आंसर ए अगर आपने लगाया तो बिल्कुल सही है। कह रहा है ग्राही की लाल रक्त कणिकाओं में थक्का बन जाएगा, क्या हो जाएगा, ग्राही की जो एक्सेप्ट करेगा जिसको दिया जाएगा उसकी जो आरबीसीएस हैं उनमें क्या हो जाएगा, थक्का जम जाएगा, ठीक है। इसलिए गलत खून नहीं चढ़ाते, गलत ब्लड नहीं देते किसी को। कह रहा है निम्नलिखित में से कौन मानव का संलग्न गुण नहीं है, तो इनमें से बताना है कि मानव का कौन सा संलग्न गुण नहीं है। तो ये आपका हो जाएगा आंसर सी, अगर आपने लगाया तो बिल्कुल सही लगाया है, त्वचा का रंग, ये संलग्न गुण नहीं है। अब बात करते हैं ट्वेल्व क्वेश्चन की, कह रहा है जीनोम क्या है, तो जीनोम क्या होता है, लगाइए आंसर क्या है आपका आंसर? अगर आप ए लगा रहे हैं तो बिल्कुल सही लगा रहे हैं। कह रहे हैं अणुवृत्त हैप्लाइड क्रोमोसोम सेट को कहते हैं हम जीनोम। अगुणित हैप्लाइड क्रोमोसोम्स को, क्रोमोसोम के सेट को हम क्या कहते हैं? जीनोम कहते हैं। नेक्स्ट कह रहा है एक सुपर मेल, ठीक है, सुपर मेल का आनुवंशिक संगठन होता है। तो सुपर मेल का आनुवंशिक संगठन क्या होता है? आंसर लगाइए आप, आंसर लगाइए। अगर आप आंसर सी लगा रहे हैं तो बिल्कुल सही लगा रहे हैं, एक्स वाई वाई, ठीक है। एक सुपर मेल का जो संगठन होता है आनुवंशिक वो कैसा होता है? X Y Y. C answer इसका यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट हम बात करें, कह रहा है लिंग सहलग्न, सेक्स लिंकेज लिंक्ड डिजीज रोग है, लिंग सहलग्न रोग है। तो ऐसा कौन सा रोग है जो लिंग सहलग्न से उत्पन्न होता है? तो यहाँ पर हम बात करें हीमोफीलिया। अगर आप डी आंसर कर रहे हैं बिल्कुल सही कर रहे हैं, आंसर हो जाएगा आपका डी, हीमोफीलिया। नेक्स्ट हमारा सेवन यूनिट है, इसका फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है वाई क्रोमोसोम की छोटी भुजा पर जीन उपस्थित होते हैं। जो वाई क्रोमोसोम्स होता है उसकी एक छोटी भुजा पर क्रोमोसोम्स उपस्थित होते हैं, कौन से इनमें से आपको बताना है। तो आपका क्या हो जाएगा इसमें, आपका आंसर हो जाएगा डी। अगर आप कर रहे हैं तो बिल्कुल सही है। क्या होता है? होलैंड्रिक जीन। क्या होता है? होलैंड्रिक जीन, ठीक है। नेक्स्ट दूसरा देखो क्या कह रहा है, सेकंड कह रहा है एक प्लांट जिसका जीनोटाइप ए ए बी बी और सी सी है, कितने प्रकार के गैमीट प्रोड्यूस करेगा? जीनोटाइप देखो दो चीजें होती हैं, एक होता है जीनोटाइप, एक होता है फिनोटाइप। तो जीनोटाइप मतलब उसके जीन को बताता है, उसको हम देख नहीं सकते हैं, ठीक है, उसमें कौन कौन से जीन प्रेजेंट हैं उसको हम देख नहीं सकते हैं, ठीक है, तो होता है जीनोटाइप। फिनोटाइप की अगर हम बात करें तो किसी कोई भी पौधा हो या कोई भी व्यक्ति हो उसकी फिजिकल स्टेट को बताता है, यानी कि वो व्यक्ति कैसा है, लंबा है, छोटा है, बौना है, तो ये क्या होते हैं उसके फिनोटाइप, ठीक है, करेक्टर। तो इसमें कह रहा है जीनोटाइप, अगर उसके पास ये ये जीन है तो जो गैमीट होंगे वो कितने गैमीट प्राप्त होंगे ये आपको बताना है। तो यहाँ से आपको मिल जाएंगे आंसर डी, यानी कि दो प्रकार के गैमीट वो प्रोड्यूस करेगा, ठीक है, कितने प्रकार के करेगा? दो प्रकार के। आंसर डी यहाँ पर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा गुणसूत्रीय विपथन नहीं है? गुणसूत्रीय विपथन नहीं है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो आंसर लगाइए आप, कौन सा लगा रहे हैं आंसर? अगर आप डी कर रहे हैं तो बिल्कुल सही कर रहे हैं। कह रहा है ट्रांसडक्शन, ट्रांसडक्शन एक गुणसूत्रीय विपथन नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट फोर्थ कह रहा है रॉबर्ट रॉबर्ट रॉबर्टसोनियन रॉबर्टसोनियन ट्रांसलोकेशन किस गुणसूत्र में नहीं होता है? तो रॉबर्टसोनियन जो ट्रांसलोकेशन होता है वो निम्नलिखित में से कौन से गुणसूत्र में नहीं होता है, ये आपको बताना है। तो चलिए बताइए, यहाँ पर आपका हो जाएगा आंसर डी सिक्सटीन, ठीक है, कौन सा हो जाएगा? सिक्सटीन गुणसूत्र में जो है आपका रॉबर्ट रॉबर्ट सोमेनियन सोने रॉबर्ट सोनेयन ट्रांसलोकेशन नहीं पाया जाता, आंसर डी इसका हो जाएगा। नेक्स्ट फिफ्थ कह रहा है मनुष्य में कितने ऑटोसोम्स पाए जाते हैं, मनुष्य में कितने ऑटोसोम्स पाए जाते हैं, ये आपको इसका आंसर बताना है। तो यहाँ पर बात करें अगर मनुष्य की तो उसमें 22 पेयर्स, ठीक है, यानी कि 22 जोड़े मनुष्य में ऑटोसोम्स पाए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा कह रहा गुणसूत्रों की मनुष्य में निश्चित संख्या के खोजकर्ता हैं कौन व्यक्ति, यानी कि कौन से वैज्ञानिक थे जिन्होंने गुणसूत्रों की निश्चित संख्या की खोज की थी मनुष्य में, तो ये आपको इसका आंसर बताना है, ठीक है। तो ये वैज्ञानिक हमारे कौन से थे, ये आपका आंसर क्या हो जाएगा सी, टीजो तथा लेवन। अगर आपने ये आंसर किया तो बिल्कुल सही बताया, सी आंसर हो जाएगा आपके यहाँ पर टीजो तथा लेवन। नेक्स्ट हम बात करें सेवन, कह, कह रहा लिंग सहलग्न सेक्स लिंक्ड गुण है, तो ये जो लिंग सहलग्न होता है ये कैसा गुण होता है, ये हमारा होता है अप्रभावी। कैसा, आंसर ए इसका एकदम बिल्कुल सही हो जाएगा बच्चों। नेक्स्ट कह रहा है पेलिंड्रोम है, तो ये जो पेलिंड्रोम है ये क्या होता है ये बताना है आपको। पेलिंड्रोम क्या होता है, आंसर ए, यानी कि कह रहा है डीएनए क्रम जो दोनों ओर से पढ़ने पर समान होता है, डीएनए क्रम दोनों ओर से पढ़ने पर कैसा होता है, समान होता है, उसे हम क्या कहते हैं, पेलिंड्रोम कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो कह रहा है cat cry, cat cry syndrome क्या है, तो ये जो कैट क्राई सिंड्रोम होता है आपका, ये गुणसूत्र की छोटी भुजा के विलोपन से होता है। तो आंसर आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, बी एकदम सही हो जाएगा, ठीक है। किससे हो जाएगा, गुणसूत्र की एक छोटी भुजा के विलोपन के कारण यहाँ पर आपको कैट क्राई नामक सिंड्रोम देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट हम बात करें, कह रहा है डाउन सिंड्रोम क्या है, यहाँ पर डाउन सिंड्रोम लिखा हुआ है, ठीक है, डाउन सिंड्रोम होता है। तो ये डाउन सिंड्रोम कब होता है, कौन सी कंडीशन में डाउन सिंड्रोम होता है, तो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा, सी आंसर, 21 ट्राइसोमी। किससे हो जाएगा, 21 ट्राइसोमी, ठीक है, यानी कि इसमें एक गुणसूत्र कम हो जाता है, ठीक है, सॉरी एक गुणसूत्र क्या हो जाएगा यहाँ पर देखो 22 की जगह कितने हो जाते हैं, 21 हो जाते हैं, ठीक है, यानी कि 22वां जो पेयर होता है वो कंप्लीट ना होकर कैसा हो जाता है, एक्स जीरो हो जाता है, ठीक है, एक यहाँ से निकल जाता है। तो ये कहा जाता है 21वें जोड़े में एक गुणसूत्र की कमी, यानी कि 21वें पेयर में एक गुणसूत्र आपका कम हो जाता है, ठीक है, तभी क्या हो जाता है आपका डाउन सिंड्रोम हो जाता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो कह रहा है एल्केप्टोन्यूरिया क्या है, एल्केप्टोन्यूरिया का कारण है। ये जो एल्केप्टोन्यूरिया होता है इसका क्या कारण है, तो इसका आंसर आप करिए कौन सा कर रहे हैं, तो इसका आंसर आपका बिल्कुल सी, अगर आप लगा रहे हैं तो बिल्कुल सही हो जाएगा। होमोजेनेटिक क्या हो जाएगा, होमोजेने जेने जेनिस्टिक अम्ल का संग्रहण, तो ये क्या करता है, होमोजेनिस्टिक अम्ल के संग्रहण के कारण क्या हो जाएगा आपका एल्के एल्केप्टोन्यूरिया।
नेक्स्ट 12th कह रहा है वर्णांधता के जीन किस गुणसूत्र पर उपस्थित होते हैं? तो वर्णांधता तो आप जानते हैं, ठीक है, कलर रंग में विभेद नहीं करने वाले व्यक्ति को वर्णांध व्यक्ति कहते हैं। तो उसके जो जीन होते हैं वो कौन से गुणसूत्र पर प्रेजेंट रहते हैं ये आपको बताना है। तो ये आपका आंसर करिए, आंसर आपका हो जाएगा बी। अगर आप लगा रहे हैं बिल्कुल सही लगा रहे हैं, एक्स गुणसूत्र पर। किस पे हो जाता है? एक्स गुणसूत्र पर जाता है जीन, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है 13, मनुष्य की कोशिका में कितने जोड़े गुणसूत्र पाए जाते हैं? जैसा कि आप सभी जानते हैं मनुष्य की कोशिका में 23 पेयर्स पाए जाते हैं। कितने पाए जाते हैं? 23 पेयर्स, यानी कि 46 क्रोमोसोम, जिनमें से 22 पेयर कैसे होते हैं? समान होते हैं। जो थर्ड पेयर होता है वो डिफरेंट हो जाता है, एक्स एक्स और एक्स वाई, ठीक है, तो ये होता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें, कह रहा है एक ऐसी स्त्री जो हीमोफीलिया के गुण की वाहक है, हीमोफीलिया के गुण की वाहक मतलब उसके अंदर ये जो डिसऑर्डर है वो है, दूसरे व्यक्ति में पहुंचा सकती है, ठीक है। किसी स्वस्थ मनुष्य से शादी करे तो संतान कैसी होगी? यानी कि जो स्त्री है उसमें तो हीमोफीलिया का गुण मौजूद है, वो हीमोफीलिया जो उसमें डिसऑर्डर है वो दूसरे व्यक्ति में भी पहुंचा सकती है, तो इसी को कहते हैं वाहक, ले जाने वाला, ठीक है। वो अगर एक अच्छे इंसान से शादी कर लेगी, स्वस्थ मनुष्य से शादी करेगी, तो जो संतानें होंगी उनकी संभावना क्या होगी, कैसी होंगी संतानें? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा डी। यहाँ पर क्या हो जाएगा? डी। आप लगा रहे हैं तो बिल्कुल सही लगा है। 50% लड़के कैसे होंगे? हीमोफीलिया से पीड़ित, ठीक है, 50% लड़के हीमोफीलिया से आपके पीड़ित होंगे, ठीक है। नेक्स्ट हमारा लास्ट यूनिट है, लास्ट यूनिट है आपका अर्थ, जिसमें हम कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। और साथ ही फिर मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप इसका पीडीएफ फॉर्म चाहते हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका इसका लिंक मिल जाएगा, जहां से आप इसका पीडीएफ फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं और अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए फिर से ट्राई कीजिए मेरे साथ, आप आंसर दीजिए कौन सा आपका सही है, कितने गलत हो रहे हैं, ठीक है। तो पहला है, कह रहा है विडाल टेस्ट प्रयोग किया जाता है। ये जो विडाल टेस्ट है वो निम्न में से कौन से रोगों के लिए प्रयोग किया जाता है? तो ये तो आपने सभी ने देखा होगा, ठीक है, टाइफाइड फीवर के लिए। किसके लिए? टाइफाइड फीवर के लिए विडाल टेस्ट का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। कह रहा है कोह कोच पास्चुलेट किस पर लागू नहीं होता? जो कोच का पास्चुलेट था वो किस पर लागू नहीं होते हैं? तो ये हम बात करें, दूसरा आंसर लगाइए आप, कौन सा हो जाएगा आपका? कोचेस पास्चुलेट किस पर लागू नहीं होते हैं? तो ये आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पर बी, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, लेप्रोसी पर ये ला, लागू नहीं होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है कोविड का म्यू म्यू वेरिएंट कौन सा है? म्यू वेरिएंट, तो यहाँ पर ये जो कोविड का म्यू वेरिएंट है इसकी अगर हम बात करें तो ये कौन सा हो जाएगा आपका? ये आपका हो जाएगा आंसर यहाँ से डी। कौन सा हो जाएगा आपका आंसर यहाँ से हो जाएगा डी नहीं होगा, सॉरी बी वन वाला होगा, ए आंसर आपका ए हो जाएगा, ठीक है, ये नहीं होगा।
तो B one six two one कौन सा हो जाएगा, B dot one dot six two one, ये हो जाएगा आपका कोविड का म्यू वेरिएट वेरिएशन, ठीक है, वेरिएंट सॉरी। नेक्स्ट कह रहा है कोरोना विषाणु का सबसे अत्यधिक संक्रामक वेरिएंट कौन सा है? तो कोरोना का जो वायरस है उसका सबसे ज़्यादा घातक वेरिएंट कौन सा है, ये आपको बताना है यहाँ पर। तो अभी हमने देखा था कि जो डेल्टा था वो बहुत ज़्यादा घातक सुनने में आ रहा था, तो कौन सा हो जाएगा ऑप्शन आपका डी एकदम बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें ज्वर यानी कि फीवर, इस रोग का एक लक्षण है, तो फीवर में कैसा कौन सा लक्षण है यानी कि जो दिखाई देता है, तो उसको हम क्या कहते हैं, ये आंसर यहाँ पर आपका अगर सी ए कर रहे हो तो बिल्कुल सही कर रहे हो, क्या हो जाएगा, ट्राइपेनो ट्राइपेनोसोमियासिस, क्या हो जाएगा, ट्राइपेनोसोमियासिस, बिल्कुल सही आंसर है, ये एक लक्षण है फीवर का। नेक्स्ट कह रहा है किसका द्रव्य में एकत्र होने वाला परजीवी है, लसीका, सॉरी लसीका द्रव्य में एकत्रित होने वाला परजीवी है, तो ये कौन सा है जो द्रव्य में परजीवी एकत्रित रहता है, तो ये कहलाता है आपका आंसर ए बुचरेरिया, क्या कहलाता है, बुचरेरिया, आंसर ए एकदम बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है मलेरिया का वाहक है, तो मलेरिया का वाहक कौन ले जाता है मलेरिया के जीवाणु को एक व्यक्ति में, तो इनमें से आपको बताना है मलेरिया का वाहक क्या हो जाएगा, स्पोरोजोन्स, क्या हो जाएगा आंसर, स्पोरोजोन्स, ठीक है, आंसर डी एकदम बिल्कुल सही हो जाएगा आपका। नेक्स्ट हम बात करते हैं, अगला कह रहा है कशाब झिल्ली यानी कि फ्लैजेलर मेम्ब्रेन किसमें पाई जाती है, ये आपको बताना है, कशाब झिल्ली किसमें पाई जाती है, तो ये आपका हो जाएगा ट्राइपेनो, कहीं लिखा है ये ए आंसर आपका हो जाएगा ट्राइपेनोसोमा, क्या हो जाएगा ट्राइपेनोसोमा, आंसर ए आपका बिल्कुल सही हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करें क्वेश्चन नाइन कह रहा है हमसे, कह रहा है कौन सा परजीवी से, सेरिब्रोस्पाइनल द्रव सेरिब्रो सेरिब्रोस्पाइनल लिक्विड में पहुंचता है, ऐसा कौन सा परजीवी है जो सेरिब्रोस्पाइनल द्रव में पहुंच जाता है, तो आपको ये बताना है। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा, यहाँ पर आपका आंसर बी हो जाएगा, टी रोडिनेसिस, क्या हो जाएगा, टी रोडेंसिस, ठीक है, टी रोडेंसिस, आंसर बी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है परजीवी वन्य रोग नहीं है, यानी कि ऐसा कौन सा रोग है जो परजीवी से नहीं होता है, तो यहाँ पर आपको बताना होगा ये कैंसर, क्या है, कैंसर जो है वो परजीवी से नहीं होता है, ठीक है, कैंसर आपका डी आंसर एकदम बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट हम बात करें इलेवेंथ कह रहा है सुकेंद्रीय पर सुकेंद्रीय परजीवी यानी कि यूकैरियोटिक, यूकैरियोटिक कोशिकाएं जिनमें केंद्रक पाया जाता है, ठीक है, सत्य केंद्रक इनमें पाया जाता है, यूकैरियोटिक कोशिकाएं कहलाती हैं, तो ये परजीवी है, कोई दिक्कत नहीं है। से होने वाला रोग है, तो सुकेंद्रीय परजीवी यानी कि यूकैरियोटिक परजीवी से होने वाला रोग कौन सा है ये आपको बताना है। तो यहाँ पर आपका आंसर अगर ये कर रहे हो तो बिल्कुल सही कर रहे हो, क्या हो जाएगा, चकास, क्या हो जाएगा, चगास, ठीक है।
नेक्स्ट हमारा 12th question कह रहा है, कह रहा है प्रोटोजोआ प्रोटोजोआ जन्य रोग नहीं है, ऐसा कौन सा रोग है जो प्रोटोजोआ से नहीं होता, ये आपको बताना है। प्रोटोजोआ से ना होने वाला रोग आपका कौन सा है? तो अगर आप सी आंसर कर रहे हैं तो बिल्कुल सही कर रहे हैं, फाइलेरिया। क्या हो जाएगा आपका? फाइलेरिया आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट थर्टीन कह रहा है कौन सा रोग ट्रिपैनोसोमा द्वारा नहीं होता है? तो ट्रिपैनोसोमा जो होता है उसके द्वारा कौन सा रोग नहीं होता है, ये आपको बताना है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें, यहाँ पर आपका आंसर सी अगर कर रहे हो तो बिल्कुल सही कर रहे हो, American sleeping sickness, American sleeping sickness जो है वो ट्रिपैनोसोमा ट्रिपैनोसोमा द्वारा नहीं होता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें फील पाँव, तो कह रहा है फील पाँव का वाहक है, ठीक है, फील पाँव का वाहक है एलिफेंट एलिफेंटाइसिस, एलिफेंटाइसिस का जो वाहक है, कैरियर है, वो क्या होता है? तो फोर्टीन का आंसर करिए आप, फोर्टीन का आंसर आपका हो जाएगा ए, अगर आप लगा रहे हो तो बिल्कुल सही लगा रहे हो, क्यूलिक्स। क्या हो जाएगा? क्यूलिक्स आपका यहाँ पर फोर्टीन का आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है फील पाँव एलिफेंटेसिस किस परजीवी के द्वारा उत्पन्न होता है? तो आपको बताना है कौन सा परजीवी है जिसके द्वारा आपका एलिफेंटेसिस उत्पन्न होता है, फील पाँव उत्पन्न होता है। तो फिफ्टीन का क्वेश्चन करिए आप, बताइए कि आपके अनुसार कौन सा हो जाएगा। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका बी, अगर लगाया तो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा बुचरेरिया। क्या हो जाएगा? बुचरेरिया एक ऐसा परजीवी है जिसके कारण आपका एलिफेंटेसिस हो जाता है, यानी कि फील पाँव, इसमें आपके पैर जो है सूज जाते हैं। क्या हो जाता है? पैर आपके सूज जाते हैं इसमें, ठीक है। तो ये होता है आपका एलिफेंटेसिस। नेक्स्ट हम बात करें, कह रहा है निम्नलिखित में से एक जीवाणु नहीं है तथा यह डायरिया से उत्पन्न, डायरिया रोग उत्पन्न करता है। कौन सा जीवाणु नहीं है जो कि एक डायरिया उत्पन्न करता है? तो क्वेश्चन का आंसर करिए आप सिक्सटीन का, क्या हो जाएगा आपका? आपका आंसर हो जाएगा सिक्सटीन का आंसर अगर आप ए कर रहे हो तो बिल्कुल सही कर रहे हो, एंटेरोवायरस। क्या हो जाएगा? एंटेरोवायरस। जीव नहीं है, ये क्या है? वायरस है, ठीक है, जीवाणु नहीं है, लेकिन यह क्या करता है? डायरिया रोग उत्पन्न करता है। तो डायरिया किससे होता है? हमारा वायरस से होता है। तो क्या हो जाएगा आपका? एंटेरोवायरस। नेक्स्ट हम बात करें, कह रहा है सूक्ष्म जैविकी यानी कि माइक्रोबायोलॉजी का जनक है। तो सूक्ष्म जैविकी माइक्रोबायोलॉजी के जनक कौन कहलाते हैं, ये आपको बताना है। तो जैसा कि आप जानते हो इसका आंसर अगर आप बी कर रहे हो लुइस पास्चर, तो बिल्कुल सही है आंसर। क्या हो जाएगा? लुइस पास्चर जो थे वो वो कौन से थे? माइक्रोबायोलॉजिस्ट थे, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें एटीन, कह रहा है स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस का संबंध है, स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस का संबंध किससे है, ये आपको बताना है। क्या बताना है? स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस। तो ये क्या करता है? दूध को दही में बदल देता है। क्या करता है? दूध को दही में बदल देता है।
ठीक है। नेक्स्ट हमारा है नाइनटीन क्वेश्चन, कह रहा है माइक्रोकोकस बैक्टीरिया उत्तरदायी है। माइक्रोकोकस बैक्टीरिया निम्न में से किसके लिए उत्तरदायी है? तो ये क्या करता है, ये आपका चाय और तंबाकू कहाँ पाया जाता है? चाय और तंबाकू के पत्तियों के संसाधन के लिए, ठीक है। तो चाय और तंबाकू के पत्तियों के संसाधन के लिए ये उत्तरदायी होता है, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है बायोगैस उत्पन्न होती है, तो ये जो बायोगैस है वो किसके द्वारा उत्पन्न होती है ये आपको बताना है। तो ये जो बायोगैस होती है वो आपका आर्की बैक्टीरिया के द्वारा उत्पन्न होती है, ठीक है। आंसर बी आपका एकदम यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है कार्बनिक प्रदूषणों में निम्नीकरण यानी कि डिग्रेडेशन, उनको तोड़ना, ठीक है, अपघटित करना के लिए इंजीनियरिंग द्वारा समुद्र के जल के प्रदूषण को रोकने वाले बैक्टीरिया हैं। तो कार्बनिक प्रदूषकों को निम्नीकरण के लिए इंजीनियरिंग द्वारा समुद्र के जल में प्रदूषण को रोकने के लिए कौन सा बैक्टीरिया है ये आपको बताना है। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा स्यूडोमोनास। क्या हो जाएगा आंसर ए आपका बिल्कुल सही है, स्यूडोमोनास। क्या है? Pseudomonas, answer A. Next कह रहा है ट्वेंटी टू कह रहा है बैक्टीरिया द्वारा अकार्बनिक पदार्थों में ऑक्सीकरण से प्राप्त ऊर्जा कहलाती है। तो जो बैक्टीरिया होते हैं उनके द्वारा अकार्बनिक पदार्थों में जो ऑक्सीकरण से ऊर्जा प्राप्त होती है उसको क्या कहते हैं? तो वह ऊर्जा आपकी कौन सी कहलाती है? रासायनिक, कौन सी कहलाएगी? रासायनिक अकार्बनिक पोषिता। क्या कहलाएगी? रासायनिक अकार्बनिक पोषिता, ठीक है। इसको कहते हैं कीमोलिथोट्रोप्स। क्या कहते हैं? कीमोलिथोट्रोप्स। नेक्स्ट आपका ट्वेंटी थ्री कह रहा है नाइट्रीफाइंग, नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया होते हैं। तो नाइट्रीफाइंग कौन से बैक्टीरिया होते हैं ये आपको बताना है, ग्राम पॉजिटिव या ग्राम नेगेटिव। तो यहाँ पर अगर हम बात करें नाइट्रीफाइंग की तो ये आपके कैसे होते हैं? ग्राम नेगेटिव। कैसे होते हैं? ग्राम नेगेटिव रसायन अकार्बनिक पोषिता, ठीक है, ग्राम नेगेटिव रसायन अकार्बनिक पोषिता। नेक्स्ट कह रहा है सबसे छोटा बैक्टीरिया है, तो सबसे छोटा बैक्टीरिया आपका कौन सा है ये आपको बताना है। क्या बताना है? सबसे छोटा बैक्टीरिया होता है डायलिस्टर। क्या होता है? तो आंसर आपका बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डायलिस्टर न्यूमोनिस न्यूमोसिनटस। क्या हो जाएगा? डायलिस्टर न्यूमोसिनटस, ठीक है, आंसर आपका बी एकदम सही हो जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें, कह रहा है बैक्टीरिया की खोज सबसे पहले किसने की थी? तो बैक्टीरिया की खोज सबसे पहले किसने की थी ये आपको बताना है। तो लुविन लुविन हॉक नामक वैज्ञानिक थे, ए डब्ल्यू ए बी लुविन हॉक, जिन्होंने बैक्टीरिया की खोज सबसे पहले की थी, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है बैक्टीरिया में आनुवंशिक पदार्थ डीएनए होता है। तो बैक्टीरिया में आनुवंशिक पदार्थ डीएनए होता है।
वो कहाँ होता है और कैसा होता है ये आपको बताना है। तो भाई बैक्टीरिया में डीएनए आपका हो जाता है द्विसूत्री वृत्ताकार। कैसा होता है? द्विसूत्री होता है और वृत्ताकार होता है, ठीक है, आपके दो सूत्र होते हैं उसमें, और कैसा होता है? सर्कुलर होता है, ठीक है, वृत्ताकार। नेक्स्ट 27 कह रहा है एक पॉजिटिव ग्राम पॉजिटिव तथा ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया की रचना में मुख्य अंतर क्या होता है? ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया की जो रचनाएं होती हैं उनमें अंतर क्या होता है ये आपको बताना है। तो यहाँ से अगर हम बात करें तो इनका आंसर क्या हो जाएगा? ए, यानी कि उनकी कोशा भित्ति में अंतर होता है, उनकी कोशिका भित्ति में अंतर होता है, ठीक है, ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के रचना में। नेक्स्ट कह रहा है चेचक रोग है, यानी कि स्मॉल पॉक्स चेचक रोग क्या है आपको ये बताना है। तो चेचक रोग की अगर हम बात करें तो यह एक कैसा रोग है? यह एक वायरस द्वारा उत्पन्न होता है। किससे होता है? वायरल डिजीज है, ठीक है। तो आपका हो जाएगा आंसर ए बिल्कुल सही हो जाएगा यहाँ से, वायरस रोग। नेक्स्ट 29 कह रहा है ए I D S यानी कि एड्स वायरस में होता है, जो एड्स वायरस में क्या पाया जाता है ये आपको बताना है। तो अगर हम एड्स वायरस की बात करें तो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा? इसमें वलयी क्या होता है? वलकी, वलय की आरएनए, एक वलय की आरएनए होता है, ठीक है, यानी कि जो आरएनए होगा वो सिंगल स्ट्रैंडेड होगा, यानी कि एक ही होगा। डीएनए में आपके कितने होते हैं? दो स्ट्रैंड होते हैं इस तरह से, और इसमें आपका कैसा होगा? एक ही स्ट्रैंड होगा, ठीक है, इसमें दो हमारे स्ट्रैंड होते हैं। तो ये कैसा होता है? एकल वलय की आरएनए, जो कि कहाँ पाया जाता है? वायरस में पाया जाता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें थर्टी क्वेश्चन, थर्टी हमारा कह रहा है खसरा, ठीक है, जिसे कहते हैं मीसलेस वायरस द्वारा उत्पन्न रोग जो होता है, जो खसरा है वो वायरस द्वारा उत्पन्न होता है जो है, वो हमें बताना है कि हमारा कौन सा वायरस है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें रूबेला वायरस, आपने सुना होगा रूबेला वायरस, अगर आप लगा रहे हो तो बिल्कुल सही आंसर लगा रहे हो। आंसर आपका क्या हो जाएगा? बी, जो खसरा उत्पन्न करता है, ठीक है। कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा वायरस द्वारा उत्पन्न रोग नहीं है। इनमें से आपको बताना है कि वायरस द्वारा कौन सा रोग जो है वो उत्पन्न नहीं होता है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो आपका थर्टी वन का आंसर क्या हो जाएगा? ये जो हेपेटाइटिस है, पोलियो, खसरा, ये सब हमारे क्या होते हैं? वायरल डिसीज, यानी कि वायरस से होते हैं। टाइफाइड की अगर हम बात करें, टाइफाइड और मियादी बुखार, ये हमारे किससे होते हैं? जीवाणु से होते हैं, ठीक है, बैक्टीरियल डिजीज होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें थर्टी टू के, कह रहा है वायरस की खोज किसने की थी? तो वायरस की खोज एक इवानोवस्की नामक वैज्ञानिक थे जिन्होंने की थी, ठीक है। वायरस की खोज किसने की थी? डी, यानी कि दमित्री इवानोवस्की। तो आंसर आपका डी हो जाएगा, ठीक है, दमित्री इवानोवस्की। तो आंसर सी हो जाएगा आपके यहाँ पर वायरस की खोज करने वाले वैज्ञानिक। 33 निम्नलिखित में से कौन सा बैक्टीरिया ब्लू ग्रीन बैक्टीरिया है? ब्लू ग्रीन बैक्टीरिया कौन सा है आपका? नीला हरित शैवाल। तो नीला हरित शैवाल की अगर यहाँ पर हम बात करें तो आपका हो जाएगा साइनो, कौन सा हो जाएगा? ये आपका हो जाएगा साइनोबैक्टीरिया। क्या हो जाएगा? साइनोबैक्टीरिया जो है वो कैसा होता है आपका? नीला हरित, ठीक है, नील हरित शैवाल, नील हरित शैवाल। तो आपका आंसर कौन सा हो जाएगा? एकदम यहाँ पर D is the right answer. Next हम बात करें थर्टी फोर की, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा बैक्टीरिया, ऐसा कौन सा बैक्टीरिया है जो कैसा हमारा ग्राम नेगेटिव, ग्राम नेगेटिव है? तो आपको ये बताना है ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया कौन सा होता है। तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा बी आंसर अगर आप कर रहे हो तो बिल्कुल सही कर रहे हो। क्या है? एस्केरिशिया कोलाई, एस्केरिशिया कोलाई आपका बी आंसर एकदम सही हो जाएगा। नेक्स्ट हम बात करें थर्टी फाइव की, तो क्या है चिकन पॉक्स नामक बीमारी किस वायरस से होती है? चिकन पॉक्स ये अभी हमने देखा था चेचक, ये जो बीमारी है कौन से वायरस के द्वारा होती है ये आपको यहाँ पर बताना है। <clears throat> तो इसकी अगर हम बात करें चिकन पॉक्स की, तो ये जो बीमारी है ये आपकी हो जाती है वेरिसेला, किससे? Varicella zoster virus. Varicella zoster एक वायरस होता है जो चिकन पॉक्स यानी कि छोटी माता में उत्पन्न कर कर देता है, ठीक है, ये बीमारी हम लोगों में उत्पन्न कर देता है छोटी माता, ठीक है, चिकन पॉक्स। थर्टी सिक्स का है पोलियो विषाणु है, पोलियो विषाणु है, निम्न निम्न में से कौन सा आंसर इसका हो जाएगा? पोलियो कैसा विषाणु है? तो पोलियो की अगर हम बात करें तो ये ऐसा वायरस होता है, क्या होता है? Virus with single strand RNA, ऐसा वायरस होता है जो जिसमें आरएनए जो होता है वो कैसा होता है? सिंगल स्ट्रैंड का आरएनए होता है, ठीक है, सिंगल स्ट्रैंड का आरएनए होता है। तो ये तो थे आपके एमसीक्यू जो हमने बात की थी यूनिट अपनी फिफ्थ से लेकर ईयर तक, ठीक है, फिफ्थ से लेकर ईयर्थ यूनिट तक के सभी हमने एमसीक्यू यानी कि आपका जूलॉजी, जूलॉजी पार्ट, जूलॉजी का जो पेपर है आपका उसके सभी एमसीक्यूज हो गए हैं आपके फर्स्ट सेम वाले, ठीक है, सेमेस्टर फर्स्ट के लिए सभी आपके जो है एमसीक्यूज यहाँ से करा दिए गए हैं और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको आप सभी को अच्छे से पढ़ लेना तो आप अच्छा स्कोर कर जाओगे अपने एमसीक्यूज में, ठीक है। साथ ही बताना चाहूँगा अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही हमारे साथ ही पास में लगे हुए बेल आइकन को दबा दें जिससे कि आपको सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप अपनी अच्छी से तैयारी करते रहें, ठीक है। और साथ ही साथ आपको पता ही है क्या दबाना है, लाइक का बटन ज़रूर दबा दीजिए, ठीक है, जिससे कि हमें मोटिवेशन मिले और हम आपके लिए और अच्छा पढ़ाने की कोशिश करें, ठीक है, नई नई वीडियोज़ आपके लिए लेकर आते रहें। तो बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.